देखिए, हिंदी में एक शब्द है समक्ष। तो स्टूडियो में समक्ष को इंग्लिश में क्या बोलते हैं और हिंदी में क्या अर्थ और मतलब होता है दोनों में जानेंगे। एग्जाम्पल से Sentences में यूज करके अच्छी तरह से समझेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और समझते हैं। सबसे पहले शब्द को हम हिंदी में समझते हैं, क्या अर्थ होता है, क्या मतलब होता है। देखिए, समक्ष का मतलब होता है सामने, किसी के सामने, सम्मुख, आगे, उपस्थित में या सामने में, मतलब समक्ष। इंग्लिश में समक्ष को बोलते हैं before, front, in front of, face, face to face, opposite, afore, vis a vis and etc. मतलब और भी इंग्लिश में इसके शब्द हो सकते हैं समक्ष के। एग्जाम्पल से Sentences में समझते हैं शब्द को अच्छी तरह से। जैसे बोलेंगे आम बोलचाल में, तो इस तरह से शब्द को प्रयोग करेंगे कि हम में से कईयों के समक्ष कई समस्याएं हैं जिनमें से अधिकांश हमारी स्वयं की निर्मित है। मतलब इंग्लिश में many of us face many problems, most of which are of our own creation. दूसरा एग्जाम्पल है कि प्रकाश के समक्ष अंधकार ठहर सकता है भला, मतलब इंग्लिश में can darkness stand before light. तो बिफोर का मतलब समक्ष। ठीक है, तो मैंने आपने समक्ष शब्द को हिंदी इंग्लिश में एग्जाम्पल के साथ में अच्छी तरह से समझ लिया है। Thanks for watching Educare desk.